नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे टूप चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो के माधम से आपको बताने वाले हैं बिहार में जो सिक्षक नियों की परकिरिया सुरू की गई है 15 जून से इसमें आवेदन लिये जा रहा है और 14 जुलाई तक आवेदन इसमे कहा है इस पर आपको बता दे कि 14 जुलाई तक डियलेट वाले अभ्यार्थी जो एन आई वेस से किये थे उनको मौका नहीं दिया गया था तो उनको आवेदन करने का मौका दिया गया था लेकिन बुद्धवार को हाई कोट ने इस पर सिक्षाई वाग को नियोकती पर रोक कोट ने नया मामला जो है और 4 सितंबर तक इस पर नियोकती की परकिरिया पर रोक लगा दी गई है अब इसमें एक और नया मामला आ रहा है कि जो डियलेट अभ्यार्थी हैं और जो सिक्षा में असनातक किये हुए हैं उनका मेगा सूची दोनों का अलग-अलग तयार हो इ आपक बता दे कि ये पटना हाई कोटनेट डियलेट पास पर सिख्षित उम्यद्वारों को सिख्षना असनातक से ज्यादा तरदी देने वाले पर मामला पर रोक लगा दिया है सोम वार को इसको सुनवाई किया गया था आपक बता दे कि शिख्षा विवाग ने 17 दिसंबर को आदेश जारी किया था और प्रात्मिक सिख्षक नियोजन के लिए NCTE से मानता प्राप्त संस्थान से सिख्षा असनातक में उपाधी लेने वाले जो अभ्यरति हैं उनको 1-5 तक पढ़ाने के लिए नियुक्ति किया जाएंगे इस पर 17 दिसंबर को आदेश जारी किया ग होगा और वे ब्रीज कोर्स से उतियुन होने की तारिक तक परस्षिक माने जाएंगे यालिए 18 माह का आपने डियरेट का KOS किया है उसके बाद आपकी नियुक्ति परकिरिया होने के दो वर्स के भीतर आपको 6 माह का ब्रीज कोर्स अनिवार करना होगा ये 17 दिसंबर को गा मिद्वार नियुक्त किये जाएंगे तीथी से वे परशिक्षित तो माने जाएंगे लेकिन एक नया जो है नियोजन के बाद डियलेड और शिख्षा असनातक छात्रों में वरिता सुची के मानने एक नया आदेश जारी कर दिया गया है यहां पर आपको बता दे कि जो डियल चैन अलग किया जाएंगे जाएंगे उनका जो है शिख्षा में ग्रेजुट हैं और यह ब्रीज कर्स कर रहे हैं छे माह का तो इस पर हाई कोट ने परकिरिया पर रोक लगा दिया है प्रात्मिक शिख्षक नियोजन एक बार फिर इस पर लटकते हुए दिखाई दे रही ह हाई कोट ने डिलेस पास अभेरतियों को सिख्षा असनातक से जादत तवज्यों देने के मामला को भेदबापुन पर रोक लगा दिया है और 7 सितंबर तक इस पर याचिका को असपस्ट करने हो कहा गया है कोट ने समिधान 14 और 16 के खिलाप ये बोला है कि ये अनुछे 14 औ मिद्वारों ने याचिका दायर किया है इस पर हाई कोट के न्यायमूर्थी डक्टर अनिल कुमार अध्यक्ष ने अदेश दे दिया है और 17 दिसंबर पर ये जो नया गाइडलाइन जारी किया गया था 17 दिसंबर को इस पर रोक लगा दिया गया है और 7 सितंबर से इस पर स सभी मामला इस पर आपको बता दें कि जो डिलेट अभयर्ति किया है और जो एन आईवेस से किया है उनका जो है अलग मामला है और जो असनातक किया है और डिलेट किया है इनका जो है मेगा सुची अलग बनाने के लिए ये याचिकार जायर किया गया है तो इसी के रिगाड के द्वारा असपस्ट कर दिया गया है कि जो अभ्यारती अभी आवेदन नहीं किया है वे आवेदन करेंगे आवेदन ले जा रहा है जिनका आवेदन अभी नहीं हुआ है बाढ़ के कारण या परिवान की सुद्धान नहीं होने कारण आवेदन बहुत सरे छात्रों नहीं त अलग अलग छात्रों ने यहां पे बोला है कि दिसंबर में जो सीटट पास अभेरति हैं उनको भी मौका दिया जाए तो उसके रिगार्डिंग जो है नियुकती पर किरिया अभी नहीं होगी उसका भी सुनवाई होना है तो उनको भी आगे मौका दिया जा सकता है अब कोट म है भार